नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है चार दिसंबर शनिवार शाम सवा सात बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। गृह मंत्री अमित शाह शनिवार को राजस्थान के दो दिन की यात्रा पर हैं। वे दोपहर ढाई बजे जैसलमेर एयरफोर्स स्टेशन पहुंचे। एयरफोर्स स्टेशन पहुंचने पर भाजपा पदाधिकारियों की ओर से उनका स्वागत किया गया। यहां से वे बॉर्डर के नजदीक स्थित तनोट माता मंदिर के दर्शन करने के लिए गए। राजस्थान दौरे से पहले उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा कि अपने दो दिवसीय प्रवास पर वीरभूमि राजस्थान में रहूंगा। आज जैसलमेर में बीएसएफ के बॉर्डर आउटपोस्ट पर बहादुर जवानों से मुलाकात करूंगा। डूंगरपुर में दो महिला और एक युवक के कोरोना पॉजिटिव मिलने के बाद शनिवार को कर्फ्यू लगाया गया है। प्रभावित क्षेत्र गलियाकोट की मोहम्मदिया कॉलोनी में पुलिस तैनात है। मेडिकल स्टोर और दूध की दुकानों को भी बंद रखा गया है। प्रशासन घर घर सैंपलिंग कर बीमारों को दवाइयां और जरूरी सामान दे रहा है। चित्री थानाधिकारी गोविंद सिंह ने बताया कि प्रभावित क्षेत्र में किसी के भी आने जाने पर रोक है। जगह जगह पुलिस बल तैनात किया गया है। पिछले कई दिनों से बारिश के बाद राजस्थान में सर्दी के तेवर तेज होने लगे हैं। शनिवार को सभी स्थानों पर मौसम साफ रहा, तेज धूप निकली, लेकिन अधिकांश शहरों में रात का न्यूनतम तापमान 14 डिग्री सेल्सियस से नीचे दर्ज हुआ। सबसे ज्यादा सर्द रात सीकर जिले के फतेहपुर में रही, जहां न्यूनतम तापमान 4.7 डिग्री सेल्सियस पर दर्ज हुआ। इधर शेखावाटी बेल्ट के जिलों में भी न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस से नीचे रहा। जयपुर समेत उत्तरी राजस्थान के जिलों में आज सुबह सर्दी कुछ ज्यादा थी। टोंक शहर और उससे जुड़ी आसपास की आठ सड़कों की मरम्मत और चौड़ाई आदि कार्य होंगे। इसके लिए सरकार के 22 करोड़ बहत्तर लाख रुपए खर्च होंगे। ये रुपए खनिज विभाग के मद से खर्च होंगे। इसकी स्वीकृति भी खनिज विभाग की स्टेट मिनरल फंड से जारी हुई। इन रुपयों से सड़क निर्माण और सुदृढ़ीकरण, चौड़ाई का काम होने के बाद परिवहन सुविधा और बेहतर हो जाएगी। शहर में कई ऐसी सड़कें हैं जिन पर यातायात भार ज्यादा है और ओवरलोड वाहन भी गुजरते हैं। धौलपुर में कोरोना में दो साल से बंद राजस्थान रोडवेज की चार बसों को रविवार सुबह पाँच बजे से शुरू किया जाएगा। नई बसों में दो बस दिल्ली, एक बस उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद और एक बस जयपुर के लिए शुरू की गई है। पहली बस सुबह पाँच बजे धौलपुर से दिल्ली के लिए रवाना होगी। दिल्ली पहुंचने के बाद सुबह साढ़े दस बजे दिल्ली से वापस धौलपुर आएगी। दिल्ली के लिए ही दूसरी बस दोपहर दो बजे रवाना होकर वापस रात नौ बजे धौलपुर पहुंचेगी। राजस्थान में नवंबर में सोने चांदी की कीमत में लगातार गिरावट हो रही थी, लेकिन दिसंबर शुरू होते ही सोने चांदी की कीमत में इजाफे का दौर शुरू हो गया है। शनिवार को जयपुर में 24 कैरेट 10 ग्राम सोना तीन सौ रुपये महंगा हुआ है। वहीं चांदी प्रति किलो की कीमत में भी तीन सौ रुपये की तेजी आई है। जयपुर सराफा कमेटी की ओर से जारी भाव के अनुसार जयपुर में 10 ग्राम 24 कैरेट सोने की कीमत बढ़कर उनचास हजार दो सौ रुपये पर आ गई है। 22 कैरेट प्रति 10 ग्राम सोने की कीमत सैंतालीस हजार पर पहुंच गई है। अपनी मांगों को लेकर राजस्थान बेरोजगार एकीकृत महासंघ के बैनर तले जयपुर के शहीद स्मारक पर जहां इक्यावन दिनों से धरना चल रहा है, वहीं पिछले आठ दिनों से महासंघ अध्यक्ष उपेन यादव के नेतृत्व में सैकड़ों बेरोजगार लखनऊ कांग्रेस कार्यालय के बाहर धरने और अनशन पर बैठे थे। लेकिन कांग्रेस नेता धर्मेंद्र राठौड़ के प्रयासों के चलते करीब छह घंटे तक चली मध्यस्थता के दौर के बाद आखिरकार बेरोजगारों ने लखनऊ से धरना स्थगित कर जयपुर की ओर कूच किया है।
एक दौर हुआ करता था जब दुल्हन को दूल्हे के साथ डोली में विदा किया जाता था, फिर दूल्हा और दुल्हन को कार में विदा करने का दौर चला, लेकिन अब बदलते परिवेश माता पिता अपने बच्चों की खुशी के लिए रिवाज भी बदल रहे हैं। जोधपुर में एक शादी में विदाई के समय दुल्हन अपने पति को एक्टिवा के पीछे बैठाकर ससुराल लेकर गई। इसके लिए उसने परिवार वालों से सहमति ली, फिर अपनी एक्टिवा पर दूल्हे को लेकर ससुराल गई, जहां पर बाकी की रस्में पूरी की गई। प्रदेश के तीसरे बड़े शहर कोटा में भी दिव्यांग शिक्षा संकुल बनेगा। इसकी फाइल दौड़ गई है। शिक्षा विभाग ने नगर विकास न्यास को जमीन आवंटन की फाइल भेज दी है। न्यास ने जमीन आवंटन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। मुख्यमंत्री बजट घोषणा में प्रदेश के छह शहरों का इस योजना में चयन किया गया था। इनमें एक कोटा भी शामिल किया गया है। कोटा संभाग मुख्यालय पर अब तक विशेष आवश्यकता वाले बालक बालिकाओं के लिए सरकारी क्षेत्र में एक भी ऐसा स्कूल व आवासीय सुविधा नहीं है। जोधपुर जिले के विभिन्न जगहों पर शीतकालीन प्रवास पर आने वाले हजारों मेहमान पक्षी कुर्जा में फैली बर्ड फ्लू की बीमारी से मौत के मामलों में लगातार गिरावट से पशुपालन और वन विभाग के अधिकारियों और कर्मचारियों ने राहत की सांस ली है। पिछले दस दिनों से बर्ड फ्लू से पक्षियों की मौत से जुड़ा एक भी मामला सामने नहीं आया है। जोधपुर जिले के विभिन्न जलाशयों पर 6 नवंबर से ही बड़ी संख्या में मृत कुर्जा मिलने के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू किया गया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।